तो ये वीडियो स्पेशल उन सभी कैंडिडेट्स के लिए है जो एयरफोर्स का एग्ज़ाम देना चाहते हैं या एयरफोर्स का एग्ज़ाम देने का तैयारी शुरू कर दिए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hello friends, welcome to my YouTube channel defence education 999 पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं airforce group y का इंग्लिश सब्जेक्ट का फुल syllabus के बारे में कि airforce group y के एग्ज़ाम में जो 20 नंबर का इंग्लिश का पेपर आता है उसमें कौन-कौन सा टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको समझ में आ जाए पूरी तरह से कि एयरफोर्स का जो वाई ग्रुप का पेपर जो आता है इंग्लिश का, उसमें किस टॉपिक से और कैसे कैसे क्वेश्चन आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो चैप्टर वाइज आपको लिस्ट दिख रहा है ये स्पेशल बुक का है जो कोचिंग के द्वारा हमको मिला था और बस इतना ही टॉपिक को पढ़ के हम भी क्लियर किए थे एयरफोर्स का एग्ज़ाम। तो इस वीडियो में हम, हम यही बताने वाले हैं, इसी बुक से बताने वाले हैं कि आपको कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और चैप्टर वाइज क्या क्या टॉपिक पढ़ना होता है। तो पहला है वह है सिंटेक्स। सिंटेक्स से एक क्वेश्चन फिक्स होता है। दूसरा है time and tense. Time and tense से भी एक क्वेश्चन फिक्स होता है। तीसरा है ट्रांसफॉर्मेशन, सॉरी आर्टिकल है। आर्टिकल से भी एक क्वेश्चन फिक्स होता है, लेकिन आर्टिकल में special fill in the blanks में ही क्वेश्चन आता है आर्टिकल से रिलेटेड। चौथा है ट्रांसफॉर्मेशन। अब ट्रांसफॉर्मेशन में हो गया रिमूवल ऑफ टू डिग्री और वॉइस। तो ये तीन गो में सबसे ज़्यादा चांसेस होता है वॉइस का पूछता है, वॉइस फिक्स होता है, एक वॉइस से क्वेश्चन फिक्स होता है। और रिमूवल ऑफ टू डिग्री से कभी कभी क्वेश्चन पूछता है, लेकिन वॉइस से क्वेश्चन फिक्स आता है। पांचवा है नरेशन। नरेशन से भी एक क्वेश्चन फिक्स होता है, एवरी एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन पूछ देता है नरेशन से। डायरेक्ट नरेशन से इनडायरेक्ट नरेशन में चेंज करना होता है, ऐसे ऑप्शन में से चूज करके भरना होता है। तो इससे भी एक क्वेश्चन फिक्स होता है। छठा है नाउन। नाउन में आपको तीन गो टॉपिक आता है, पहला नंबर, दूसरा जेंडर और तीसरा केस। इन तीनों में से एक क्वेश्चन फिक्स होता है नाउन से रिलेटेड क्वेश्चन। सातवां है प्रोनाउन। प्रोनाउन से भी फिल इन the blanks में क्वेश्चन आता है, तो इसे कभी-कभी क्वेश्चन पूछता है, फिक्स नहीं है कि हमेशा प्रोनाउन से क्वेश्चन पूछ दे। आठवां नंबर जो है वह है प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन तो आना ही आना है एवरी एग्जाम में। प्रीपोजिशन किसी भी ग्रामर का एक इम्पोर्टेंट पार्ट होता है, तो प्रीपोजिशन से हमेशा airforce group x हो चाहे वाई हो, प्रीपोजिशन से क्वेश्चन पूछता है और आगे भी पूछेगा। तो इससे को भी रिवीजन कर लीजिए ताकि आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं छूटे। तो प्रीपोजिशन हो गया। और नौ नंबर है कंजक्शन। कंजक्शन मतलब कि दो सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है, तो इससे भी आ, हमेशा क्वेश्चन नहीं पूछता है, लेकिन इसको syllabus में रखा गया है ताकि हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे, तो इसको भी पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट है पंक्चुएशन। पंक्चुएशन से कभी कभार क्वेश्चन पूछता है, इसे फिक्स क्वेश्चन नहीं बता सकते हैं कि हमेशा फिक्स है कि क्वेश्चन आएगा, ऐसा नहीं है। पंक्चुएशन से कभी-कभी क्वेश्चन आता है, इसको syllabus में रखा गया है तो इसको भी पढ़ना ज़रूरी है।
अब इसके बाद जो भी टॉपिक हम बताने वाले हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो चाहे एक्स का एग्जाम हो चाहे वाई ग्रुप का एग्जाम हो, इससे क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। पहला है फ्रेजल वर्ब, दूसरा है एंटोनिमियस, तीसरा है साइनोनिमियस, चौथा है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और पांचवा है मिस स्पेल्ड वर्ड। इन जो पांच गो टॉपिक हम बताए हैं इससे पांच गो क्वेश्चन पाँच नंबर का फिक्स आता है। तो ये सभी वर्ड पावर है, तो इसको अच्छी तरह से आपको वर्ड मीनिंग को याद करना है ताकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं छूटे। तो फाइनली अभी बारह गो टॉपिक हम बताए हैं जिसमें से हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे group y का एग्जाम हो चाहे ग्रुप एक्स का। तो इन बारह गो टॉपिक के अलावा जो एक सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है इंग्लिश का, वह है पैसेज। पैसेज से चार या पाँच गो क्वेश्चन हमेशा फिक्स आता है और सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है स्टूडेंट को तो पैसेज में ही होता है। तो आपको वर्ड पावर स्ट्रॉन्ग रखना है ताकि पैसेज को पढ़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो, रीड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं हो। अगर आप पैसेज को अच्छी तरह से क्लियर कर लेते हैं तो आपका एग्ज़ाम पास और क्लियर करने का सेवेंटी परसेंट चांसेज बढ़ जाता है। तो पैसेज हो गया चार या पाँच नंबर का, और जब बारह गो टॉपिक अभी बताए हैं इन सभी टॉपिक से मिला करके टोटल बीस नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए अब बात करते हैं इसमें निगेटिव मार्किंग कितना होता है। तो जैसे अगर आप एक क्वेश्चन सही करते हैं तब एवरी करेक्ट रिस्पांस पे आपको एक नंबर मिलता है, और अगर एक गलत क्वेश्चन करते हैं तो एवरी इनकरेक्ट रिस्पांस पे आपको ज़ीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स कम कर दिया जाता है। सपोज़ कीजिए कि आप पाँच गो क्वेश्चन को टच किए और चार गो क्वेश्चन को गलत किए और एक क्वेश्चन को सही बना दिए, तो चार गो क्वेश्चन का मतलब हुआ आपको निगेटिव मार्किंग एक नंबर कट जाएगा, और जो आप साथ साथ में एक क्वेश्चन और सॉल्व किए हैं जो कि सही है उसका भी नंबर कट जाएगा, मतलब कि आपको जीरो नंबर मिलेगा। तो निगेटिव मार्किंग से सावधान रहें और आपको जो भी क्वेश्चन आता है, चाहे इंग्लिश हो चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, उसको अच्छी तरह से जितना पता है उतना ही बनाइए ताकि निगेटिव मार्किंग नहीं हो सके। तो ये हो गया इंग्लिश का पेपर group y के लिए। इसमें बीस को क्वेश्चन पूछता है, बीस मिनट का समय मिलता है और बीस नंबर का होता है। इसमें अगर बात करें कि कितना नंबर चाहिए कि पास हो जाएं तो आपको दस प्लस नंबर लाना ही है, लाना है। मतलब कि अगर दस प्लस नंबर लाते हैं तो आपका इंग्लिश का एग्ज़ाम होगा वो अच्छा आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो बस यही था group y का नेक्स्ट वैकेंसी के लिए syllabus. नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे group y का जो सेकेंड पेपर होता है रागा का, उसमें कितना नंबर का पूछता है और कौन-कौन चैप्टर पूछता है, चैप्टर वाइज उसमें भी बताएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो हम बना सके और airforce group x और वाई दोनों के लिए जो भी अपडेट हो उसको वीडियो बना के हम आपको प्रोवाइड कराते रहें। Thank you.